हेलो फ्रेंड्स, मैं राखी और Rakhi ki majedar rasoi में आपका स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं vegetable oats, जो खाने में मज़ेदार तो होता ही है, साथ ही यह वजन को भी नियंत्रित करता है। तो चलिए हम इसे बना लेते हैं।
तो यहाँ मैंने कुछ वेजिटेबल्स लिए हैं। मेजरिंग कप से एक कप मैंने फ्रेश मटर लिए हैं, आधा कप बीन्स है, आधा कप शिमला मिर्च है और 10 से 15 फूल मैंने गोभी के ले लिए हैं और दो मीडियम साइज़ के टमाटर को मैंने टुकड़ों में काट लिया हुआ है और थोड़े से धनिया पत्ता लिया है, हरी मिर्च है। हरी मिर्च को आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले लीजिएगा। मुझे थोड़ा ज़्यादा तीखा पसंद है, इसलिए मैं चार से पाँच हरी मिर्च को काट करके ले ली हुई हूँ। और मैंने एक कटोरी ओट्स लिए हैं, यह रोल्ड ओट्स है प्लेन वाला। और साथ ही मैंने आधे कप मूंग की दाल को धो करके ले लिया हुआ है। और गैस पर मैंने एक कुकर रखा है, इसे गर्म होने देते हैं। आप देख सकते हैं यह वर्जिन सेसमी ऑयल है। तो कुकर हमारा गर्म हो गया है, तो दो से तीन टेबल स्पून हम इसे डाल देते हैं। मैं हाफ टी स्पून जीरा ऐड करूँगी और जीरा जब क्रैकल हो जाए तब हरी मिर्च ऐड कर देते हैं। और अब हम दाल ऐड कर देंगे। इसे हम दो मिनट के लिए भून लेते हैं। अब दाल हमारा भुन चुका है। अब हम उसमें ओट्स ऐड कर देंगे और इसे भी हम लगभग एक मिनट भून लेंगे ताकि इसका कच्चापन चला जाए। ये हमारा भुन चुका है। अब हम इसमें सारी सब्जियां ऐड कर देते हैं और पहले हम इसे मिक्स कर लेंगे। अब मैं इसमें एक छोटी चम्मच नमक ऐड करूँगी, आप अपने स्वाद के अनुसार ले लीजिएगा। आधी छोटी चम्मच हल्दी और टमाटर और धनिया भी मैंने ऐड कर लिया हुआ है। इसे एक बार चला करके मिक्स कर लेंगे और 25 से 30 मिनट के लिए हम इसे भून लेंगे।
हमें सब्जियों को ज़्यादा नहीं भूनना है, बस इतना ही कि ये आपस में अच्छे से मिल जाए।
अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे।
पानी हम उतना ही ऐड करेंगे जिससे सारी सामग्री, सब्जियां, ओट्स और दाल
पानी में अच्छे से डूब जाए।
और कुकर का ढक्कन लगा करके मीडियम आंच पर हम
एक सीटी आने तक इसे पकाएंगे। तो फ्रेंड, हमारा कुकर में एक सीटी आ चुका है। अब हम गैस ऑफ कर देते हैं और इसे ठंडा होने देते हैं। देखिए फ्रेंड, कुकर हमारा ठंडा हो चुका है और इसका सारा प्रेशर भी निकल चुका है। तो अब इसे हम खोल करके देख लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड, यह हमारे अच्छे से कुक हो चुका है और सब्जियां भी पूरी गली नहीं है, ऐसी खिली खिली सी है। तो अब हम इसे एक सर्विंग बाउल में निकाल लेते हैं। तो लीजिए फ्रेंड, मैंने इसे सर्विंग बाउल में निकाल लिया हुआ है। अब इसे हम थोड़े से धनिया की पत्ती और एक नींबू के स्लाइस से गार्निश करके इसे सर्व करूंगी।
तो फ्रेंड, अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। बाय।